हैलो स्ट्डियेंड्स, वेलकम दू G.S.Learning once again, आज हम पार्टनर्शिप फंडमेंटल का एक और कॉश्चन करेंगे और यह कॉश्चन हमने टीयस ग्रेवल की लुक से लिया है। ये कोशिंजों में करने जा रहे हैं ये profit and loss appropriation account पर based है profit and loss appropriation account कैसे बनाते हैं ये बहुत ही simple है जैसा कि आपने 11 में पहले बनाया था trading account वहां से हम gross profit निकालते हैं उसके बाद हम बनाते थे profit and loss account वहां से net profit निकल की आता था लेकिन partnership firm में हम एक और account बनाते हैं Profit and Loss Appropriation Account इसका मतलब है यह जो profit है बचा हुआ यह partner आपस में appropriate कर लेंगे यानि कि बाट लेंगे, distribute कर लेंगे और इसी profit को कैसे बाटना है इस account के तरह हम सीखते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं Question No.16 Prem and Manoj are partners in a form sharing profits in the ratio of 3 to 2 the partnership deed provided that Prem was to be paid salary of rupees 2500 per month and Manoj to get a commission of rupees 10,000 per year यहाँ पर Prem को salary मिलेगी 25 रुप पर month और Manoj को commission मिलेगा 10,000 रुपेका Interest on capital was to be allowed at 5% per annum और partners की जितनी भी capital उस पर हम 5% per annum का interest देंगे and interest on drawing was to be charged at 6% per annum interest on Prince drawings was Rs. 1250 and Manoj's drawings was Rs. 425 यहाँ पर partners ने जो drawing की थी उसका interest यहाँ पर given है आपको निकालने की कुछ भी ज़रूत नहीं है Interest on capital of the partners was Rs. 10,000 and 7,500 यहाँ पर partners का जो capital का interest है वो भी निकाल कर दिया हुआ है तो आपको interest on capital भी नहीं निकालना The firm's net profit for the year ended 31st March 2020 was Rs. 90,575 Prepare profit and loss appropriation account of the firm बहुत ही असान question है तो चले स्टार्ट करते है Question number 16 Profit and loss appropriation account हम बना रहे हैं 31st March 2020 को Buy profit and loss account Net profit Net profit given है 90,575 खेट साइड में आएगा interest on drawing यह firm के लिए income है तो प्रेम पे जो interest चार्ज किया वो किया 1250 और मनोज पे 425 टोटल हो गया सिब्स्टीन हंडेड सेविंटी फाइड अब डेबिट में सेलरी सेलरी मिलेगी प्रेम को और यह 25 सुर्व पर मंत है तो यहर की जाएगी 30,000 टू कमिशन कमिशन मिलेगा मनोज को 10,000 रुपी इसके बाद 2 इंटरस्ट और क्यापिटल इंटरस्ट और क्यापिटल आपको निकालने के ज़रू नहीं है यह कोश्चन में कीवन है प्रेम मनोज प्रेम का इंटरस्ट और क्यापिट 10,000 और मनोज का 7,500 टूटल हो गया 17,500 बागी कुछ भी नहीं है आप इसको आड़ कर लो तो यह आएगा 90,000, 250, 92,000, 250, to profit, transfer to, प्रेम कापिटल काउंट, मनोज कापिटल काउंट इनकी रेशो गिवन है 2 to 2, इनकी रेशो गिवा है phase to 2 और यह बचा 34,750 अभी 34,750 को डिवाइड कर देंगे phase to 2 में तो इसका आएगा प्रेम का 20,850 और मनोज का आएगा 13,900 इस question में बस आपको इतना ही करना था profit and loss यह पर पिश्मान माना था बाकी को शेने कास्मी, थैक्स ववाचिए